धनू रासी वालों का आज का रासी फल यानि की 4 नवंबर का रासी फल तो नमस्कार मित्रों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है धनू मकर एस्पेशल में आपके घरी में सुबह के 9 बच चुके होंगे और मैं हाजिर हूँ फिर से एक नया वेडियो लेकर तो आए वेडि के बारे में तो वीडियो को आप बहुत ध्यान से देखें क्योंकि वीडियो आपके बहुत काम की होने वाली है आज तिथी है अस्टमी नक्षत्र है श्रवन पक्ष है सुकल पक्ष और दिन है सूमबार आज सुर्ज उद्य होगा 6 बज के 34 मिनट में और सुर्जास्त होग पांच बज के 34 मिनट में आज चंदरोदे होने वाला है एक बज कर 7 मिनट में और चंदरास्त होगा 11 बज के 69 मिनट में आज दिन होगा कुल मिलाकर 10 घंटे 69 मिनट 20 सेकेंड का अभी महिना चल रहा है कार्थिक का और आज आपके लिए सुभ समय है 11.42 से लेकर 12.26 के बीच में उसके बाद आपके लिए असुभ समय यानि की जिस समय में आप कोई सुभकार्ज ना करें वो समय है आपके लिए 12.26 मिनट से 1.10 मिनट तक उसके बाद फिर दुबारा है 2.38 मिनट से 3.22 मिनट तक उसके बाद फिर रहु काल सुरू होता है सुबह 7.57 से 9.19 मिनट तक उ उसके बाद आज दिसा सूल है पुर्व दिसा की ओर तो अब हम बात करते हैं पूरे बिस्तार से आपके आज के रासिफल के बारे में उससे पुर्व एक बात अगर आप जन्म कुंडली के लिए या फिर हस्तरेखा के लिए या आपके लाइफ में कहीं कोई दिक्कते हो उसके समाधान के लिए अगर आप मुझसे बात करना चाहते हो तो आप मुझसे बात कर सकते हैं मेरा नंबर आपके सामने भी लिखा गया है तो आप देर बिलकुल भी ना करें नंबर वहां से आप नोट कर लें तो पहले हम देखते हैं आपके आज के दिन के बारे में सौर्ट कर रह सकता है धन संपत्ती के लिहाज से भी आज का दिन आपके लिए अच्छा नहीं जाएगा समस्याएं आपको उसमे भी आज आने वाली है और परिवार के लिहाज से आज का दिन आपका सामान रहेगा ना ज्यादा अच्छा ना ज्यादा बुरा प्रेम के मामलों में भी आज आपका ज्यादा अच्छा भी नहीं रहेगा और ज्यादा बुरा भी नहीं रहेगा ये वियाज बीच में ही रहने वाला है और अब है आपका बैवाहिक जीवन जो की सामान रहेगा तो अब हम बात करते हैं पूरे बिस्तार से आपके आज के दिन के बारे में तो वीडि कमने के वज़ा से आप किसी भी काम को अच्छे सनी कर पाएंगे क्योंकि जब आप कमजोर फिल करेंगे तो आपका काम में मन बिलकुल भी नहीं लगने वाला है आज आप उन योजनाओं पर बिलकुल भी निवेस ना करें जिनके बारे में आज ही आपको पता लगा हो जैनी कि जिसके बारे में आप जानते हो पहले से वहाँ आप निवेस कर सकते हो लेकिन जिस किसी विशय के बारे में आपने आज ही सुना हो आपने आज ही जाना हो उस विशय में आज आज आप बिल्कुल भी निबेस ना करें अगर आप निबेस करेंगे तो फिर आपको वहां समस्या जहलनी पर सकती है आज अगर आपके परिबार में कहीं कोई तनाब हो तो उसको आप प्यार से बहुत ही आराम से निप्टा लें वही आपके इल शहीर हैगा तो मित्रों यही था धनुरासिवालों का आज का रासिफल तो हम सब मिल थे एक नई वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जे हिंद जे भारत वंदे मातरम हर हर महादेग